आज हम जानेंगे कि ऑफिस 2013 को हम कैसे अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं जब आप नीचे दिएगे डैस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक है अवेलेबल है गूगल ड्राइब का आप उस लिंक पर जाएंगे वहां से एक फाइल डाउनलोड करेंगे यह एक रार फाइल डाउनलोड होगा इस रार फाइल को आपको राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करके आप कर देंगे यहां एक्स्ट्रेक्ट हेर आप जैसे ही extract here करेंगे आप देखेंगे इस तरह एक folder बन जाएगा आप उस पर double click करेंगे open हो जाएगा इस folder के अंदर आप देखेंगे यहां एक setup का file होगा आप इस setup file पर right click करेंगे right click करके run as administrator कर देंगे notification आएगा उसको yes कर देंगे process होना start हो जाएगा यह install होना start हो गया है यह install हो जाएगा complete 100% उसके बाद आप कैसे इसको use कर पाएंगे उसका एक हम basics देखेंगे basic देखें यह approach finalizing installation हो रहा है यानि के approach आपका installation completion पर है आप जैसे यह install हो जाएगा complete मैं इसके बाद का process आपको explain करूँगा कैसे आप इसको use कर सकते हैं open कर सकते हैं यह Microsoft Office Professional 2013 है जैसे यह complete install होगा window अपने आप close हो जाएगा अब आप चेक करने के लिए क्या कर सकते हैं आप अपने start window पर जाएए start window पर जाकर आप यहां से check कर यह m पर Microsoft Office पर आईए Microsoft Office 2013 आप यहां देख सकते हैं Microsoft Taxes आ गया है Microsoft Word आ जाएगा World 2013 आ गया है सेम इसी तरह सब इसके options आपके पास आ गये हैं अगर आप चेक करेंगे PowerPoint 2013 भी आ गया है तो आप अगर देखना है आप क्लिक करें PowerPoint 2013 पर आपने क्लिक किया आप देखिए PowerPoint open हो जाएगा तो आप MS Word की एक notification बार-बार आएगा Microsoft Office Activation Wizard आप इसको close कर सकते हैं आप इसको ignore करिए हर बार आप ऐसे use कर सकते हैं कोई problem नहीं आएगा आपके पास templates हैं आप कोई template लेकर start कर सकते हैं नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा नेक्स्ट वीडियो में आपको explain करने जा रहा हूं कि आप कोई basic presentation कैसे बना सकते हैं आपके गाइस सचली मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में लाइक, subscribe and share करना बिलकुल मत भूलेगा कोई doubt है तो आप नीचे मेंचे comments करके पूछ सकते हैं आपके गाइस, thank you